स्टूडेंट, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class eighth science chapter 4 materials metals and non metals. हमने जो लास्ट वीडियोस थे उसमें हमने मेटल्स एंड नॉन मेटल्स की फिजिकल प्रॉपर्टी देखी थी, उनको आपस में डिफरेंसेस किया था उसके बेसिस पे। फिर हम materials, non metals and metals की केमिकल प्रॉपर्टी डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन, वाटर के साथ रिएक्शन, एसिड्स के साथ रिएक्शन देख चुके थे। यदि आपने वो हमारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके हमारे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। और यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट जो है वो मिलती रहे। आज जो है वो रिएक्शन विथ बेस है। रिएक्शन विथ बेस में एक एक्टिविटी बताई गई है, उससे हम समझेंगे। आ, हमें इस सबसे पहले क्या करना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाना है। सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या होती है, छोटी छोटी पैलेट्स आती हैं, है ना, आ, जो होती हैं गोलियां जैसी वो आती हैं और उनको वाटर में डिज़ोल्व करके और सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाया जाता है। और इसे क्या करना है, drop a place of aluminium foil, और उसके अंदर एल्यूमिनियम फॉइल हमने डालनी है, ठीक है ना। और फिर बर्निंग मैच स्टिक जो है वो टेस्ट ट्यूब के पास लेके जानी है। जब हम लेके जाएंगे तो वो क्या होगा, पॉप साउंड आएगा, है ना। What does the pop sound indicate, ये हम देख रहे हैं कि मेटल जब सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट कर रही है तो वो क्या बना रही है, हाइड्रोजन गैस रिलीज़ कर रही है, है ना। जब मेटल्स सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन करती है तो वो हाइड्रोजन गैस रिलीज़ करती है। नॉन मेटल्स की बेस के साथ जो रिएक्शन है वो कॉम्प्लेक्स होती है, आसानी से बेस के साथ रिएक्शन नॉन मेटल्स नहीं करते हैं। अब जो हम आ रहे हैं नेक्स्ट है हमारी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। देखिए डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या होता है, डिस्प्लेस होना मतलब अपनी जगह से हटना, है ना। डिस्प्लेस होना मतलब अपनी जगह से हटना। तो यहाँ किसका डिस्प्लेसमेंट होगा, कंपाउंड्स का। ऑब्वियस बात है, जो केमिकल कंपाउंड्स हैं उनका डिस्प्लेसमेंट होगा। मतलब क्या होगा, एक कंपाउंड के एक एलिमेंट की जगह दूसरा एलिमेंट आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम जो है ये देखेंगे तो कॉपर सल्फेट एंड आयरन के बीच में एक्टिविटी रिएक्शंस बताई गई है। आ, हमने सेवेंथ में देखा था, उसमें हमने देखा था कि एक टेस्ट ट्यूब ली थी, उसके अंदर हमने क्या लिया था, कॉपर सल्फेट जो कि ब्लू कलर का था, ब्लू कलर का कॉपर सल्फेट था। इस ब्लू कलर के कॉपर सल्फेट में हमने क्या किया था, आ, आ, जो था आ, आयरन नेल जो होती है वो डिप्ड की थी इसके अंदर, आयरन नेल को हमने इसके अंदर डिप्ड किया था। तो हमने थोड़ी देर बाद देखा था ये जो ब्लू कलर का कॉपर सल्फेट है इसका कलर चेंज होके कैसा हो गया था, ब्राउन हो गया था। क्यों हो गया था, क्योंकि जो कॉपर सल्फेट का कॉपर है, सी यू एस ओ फोर का जो कॉपर है, ये किसके थ्रू डिस्प्लेस हो गया, किसके थ्रू हट गया था, आयरन के थ्रू। एफ ई ने इसे रिप्लेस कर दिया था, है ना। ये कॉपर सल्फेट का जो कॉपर था it replace by the iron. किसने रिप्लेस कर दिया था इसको? आयरन ने रिप्लेस कर दिया था। तो ये जो रिएक्शन थी वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन थी। यहाँ पर भी एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को एग्जांपल के साथ बताया गया है, वो देखिए। हमें पाँच हंड्रेड एम एल बीकर्स लेने हैं और उन पे क्या मार्क कर देना है? A B C D E, ऐसे पांचों बीकर पे मार्क कर दिया। अब इन सब में हमें क्या करना है, ऑफ, जो जो सब्सटेंस बताए गए हैं वो वो डालना है। Dissolve in each beaker a teaspoonful of each substance as indicated in figure 4.6a। देखिए ये फिगर 4.6a में क्या-क्या ये बताया गया है। सबसे पहले ए बीकर में हमें डालना है कॉपर सल्फेट। ए में हम क्या डाल रहे हैं? कॉपर सल्फेट डाल रहे हैं और उसमें हमने डाले जिंक ग्रेन्यूल्स, मतलब जिंक के कुछ पीसेस डाले। बी में हम कॉपर सल्फेट डाल रहे हैं और उसके साथ हम क्या डाल रहे हैं? आयरन नेल डाल रहे हैं, है ना। कॉपर सल्फेट के साथ हमने आयरन नेल डाल दी। सी वाले में हमने जिंक सल्फेट डाला और उसके साथ हमने कॉपर के कुछ पीसेस डाल दिए, ठीक है। सी वाले में जिंक सल्फेट डाला और फिर कॉपर के पीसेस डाल दिए। डी वाले में हमने आयरन सल्फेट डाला और उसमें कॉपर के पीसेस डाल दिए, ठीक है। और ई वाले में हमने जिंक सल्फेट डाला और उसमें आयरन के पीसेस, आयरन नेल डाल दी। अब देखिए होता क्या है, मेटल हमेशा वो ही डिस्प्लेस कर पाती है जो मोर रिएक्टिव होती है, ठीक है। आप जैसे मान लीजिए इसे इस तरह से समझे, आप एक जगह पे बैठे हुए हैं, ठीक है, आप अपने प्लेस पे बैठे हुए हैं, ठीक है। अब मान लो आपका कोई फ्रेंड आया, आ, मतलब ऐसे ही कोई, और उसने बोला आपको उठ जाओ, आपने मना कर दिया, तो देखो दो चीज़ें होंगी, क्या होंगी, या तो वो आपको ज़बरदस्ती पकड़ के उठाएगा, तो या तो आप उठ जाओगे या नहीं उठ पाओगे। तो उठ कब जाओगे? जब वो आपसे ज़्यादा पावरफुल होगा, आपसे ज़्यादा स्ट्रेंथ होगी उसमें। यदि वो आपसे ज़्यादा पावरफुल या ज़्यादा स्ट्रेंथ वाला है तो वो आपको पकड़ के उठा देगा, और यदि आपसे कम स्ट्रेंथ है उसके अंदर तो वो आपको नहीं उठा पाएगा। सेम चीज़ें जो होती हैं वो एली कंपाउंड्स में होती है जब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है। यदि कॉपर सल्फेट के कंपैरिजन, कॉपर के कंपैरिजन में जिंक ज़्यादा रिएक्टिव हुआ तो जिंक क्या करेगा, कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा और खुद क्या बना लेगा, जिंक सल्फेट। देखो ए में हुआ ये जिंक सल्फेट का फॉर्मेशन हो गया और इसीलिए इस सॉल्यूशन का कलर चेंज हो गया। ये जो कलर चेंज हुआ है सॉल्यूशन का, ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर रिएक्शन डिस्प्लेसमेंट हो चुकी है, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो चुकी है। यदि इसका कलर चेंज नहीं होता तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नहीं होती, बट ये जो कलर चेंज है ये शो कर रहा है कि यहाँ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो चुकी है। मतलब कॉपर के कंपैरिजन में जिंक ज़्यादा रिएक्टिव था, कॉपर के कंपैरिजन में जिंक जो था वो क्या था, ज़्यादा रिएक्टिव था, इसीलिए उसने कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया, ठीक है। पहला वाला समझ में आ गया। देन हम सेकंड पे आ रहे हैं। सेकंड में हमने कॉपर सल्फेट डाला था और उसमें आयरन नेल डाली थी। अब यहाँ भी देखिए, as compare to copper iron is more reactive, As compare to copper iron is more reactive, so copper is displace by the iron. Copper को कौन डिस्प्लेस कर देगा? आयरन डिस्प्लेस कर देगा। तो अब कॉपर जो है वो अलग निकल जाएगा और ये आयरन जो है सल्फेट के साथ मिलके F E S O four का फॉर्मेशन कर लेगा। ये देखिए आयरन सल्फेट बन गया, ठीक है। देन हम थर्ड वाली रिएक्शन देखें, जिंक सल्फेट में कॉपर। अब देखो हम फर्स्ट में ही देख चुके हैं कि कॉपर लेस रिएक्टिव है जिंक से, तो जिंक सल्फेट में से वो जिंक को डिस्प्लेस कर पाएगा क्या? नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि copper is less reactive than zinc. तो जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन ऐसा कि ऐसा ही है और ये ऐसा कि ऐसा ही है, कोई भी रिएक्शन नहीं हुई है, तो इसका कलर भी चेंज नहीं हुआ है। देन नेक्स्ट वाली में क्या था, आयरन सल्फेट में हमने क्या डाला था, कॉपर पीसेस डाले थे, कॉपर टर्निंग्स डाली थी। अब देखो ये भी हमें सेकंड वाली रिएक्शन से पता चल चुका है कि iron is more reactive than the copper. तो हाउ इट पॉसिबल कि iron displace, copper displace iron in this solution, है ना। तो ये पॉसिबल ही नहीं है। तो ये क्या करेगा, ये सॉल्यूशन भी ऐसा कि ऐसा ही रहेगा और आयरन सल्फेट का सॉल्यूशन एज इट इज़ रहेगा, कॉपर उसको नहीं डिस्प्लेस कर पाएगा। देन द फोर्थ रिएक्शन में क्या था, जिंक सल्फेट जो है आयरन नेल में, जिंक सल्फेट के सॉल्यूशन में आयरन नेल को हमने डिप किया, तो zinc is more reactive than the iron, zinc is more reactive than the iron, so it can not displace zinc from the zinc sulphate. तो फोर्थ वाली में भी क्या हुआ, उसने डिस्प्लेस, सॉरी फिफ्थ वाली में भी उसने डिस्प्लेस नहीं कर पाया है। तो इस तरह से ये जो पूरी रिएक्शन से, ये पूरी एक्टिविटी जो है ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को बता रही है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या है, when the less reactive when in an reaction or when in a reaction less uh, reactive compound is displaced by the more reactive compound. In a reaction, if a less reactive compound is displaced by the more reactive compound, then the reaction is known as the displacement reaction. ठीक है, एग्जाम्पल इतने सारे दिए हुए हैं, आज आप इसको ध्यान से देखिए। ये पूरा जो है ये सब कुछ यही बताया हुआ है जो मैंने आपको समझा दिया है, है ना। ये पूरा आपको रीड करना है, यहाँ से लेके ये, यहाँ से लेके यहाँ तक का, है ना, ये यहाँ तक का, ये पूरा आपको रीड करना है। ये मैंने पूरा आपको समझा दिया है। देन हम uses of metals and non metals जो हैं वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, हम समझेंगे क्या यूजेस हैं मेटल्स के और क्या यूजेस हैं नॉन मेटल्स के, ठीक है। उसको हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे, हम उसे नेक्स्ट वीडियोस में देख के, और ये चैप्टर हमारा फिर फिनिश होगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.